दोस्तों, पहले से अब कठिन हो गया है डी फार्मा करना। क्यों? क्योंकि हम लोग के लिए अब एग्जिट एग्ज़ाम आ गया है। एग्जिट एग्ज़ाम हम लोग को देना पड़ेगा, तब इसके बाद हम लोग अपना रजिस्ट्रेशन नंबर पा पाएंगे। तो हम लोग के लिए एग्ज़िट एग्ज़ाम क्या है, आखिर ये क्यों लाया गया है? तो एग्ज़िट एग्ज़ाम हम लोग के लिए इसलिए लाया गया है ताकि हम जितने भी नॉन अटेंडिंग स्टूडेंट थे, घर बैठे डिग्री ले ले रहे थे, अब वो पीसीआई द्वारा यानी फार्मेसी काउंसिलिंग इंडिया द्वारा 24 दो 2022 के दिन हम लोगों का एक नया नोटिस यानी नया रूल जारी कर दिया गया है। वो क्या है? वो एग्ज़िट एग्ज़ाम है। यानी अब जितने भी फार्मेसी कर रहे स्टूडेंट, जो फार्मेसी कर रहे स्टूडेंट हैं, वो अब एग्ज़िट एग्ज़ाम देने के बाद ही उन लोगों को रजिस्ट्रेशन का नंबर मिलेगा। तो हम लोग यानी जितने फार्मेसी स्टूडेंट हैं, अगर इस टाइम एक्टिव हैं, यानी डी फार्मा में एडमिशन लेने के लिए सोच रहे हैं या फिर एडमिशन हो चुका है, उन लोगों का लास्ट ईयर है, या फिर वो पास आउट हो चुके हैं, अगर रजिस्ट्रेशन नहीं कराए हैं तो उन लोगों को एग्ज़िट एग्ज़ाम देना पड़ेगा। और मेन पॉइंट ये है कि अगर हम लोगों का एक्टिव में है यानी रजिस्ट्रेशन करा लिए हैं, ऑनलाइन प्रोसेस में है या फिर ऑफलाइन प्रोसेस में है, तो हम लोग को एग्ज़िट एग्ज़ाम देना नहीं पड़ेगा। ये बहुत दुखद समाचार है, क्योंकि हम लोगों के लिए यानी जितने भी फार्मेसी स्टूडेंट थे वो ईज़िली घर बैठे ही आसानी से रजिस्ट्रेशन नंबर पा जाते थे। लेकिन अब अब बहुत कठिन हो गया है। ये इसलिए रूल लाया गया है ताकि कुछ लड़के आता जाता कुछ नहीं था, लेकिन उन्हें फार्मासिस्ट बनने का शौक़ था। वैसे भी हम लोगों के लिए कोरोना टाइम में भी बहुत दिक्कत हुआ है, यानी हम फार्मेसी स्टूडेंट के लिए बहुत अच्छा अच्छा नोटिस, अच्छा अच्छा रूल आ रहा है, जैसे कि D pharma first year, D pharma second year, दोनों में सब्जेक्ट का चेंजेस किया गया है। तब हम लोग का अब इसके बाद आ गया एग्ज़िट एग्ज़ाम का। एग्ज़िट एग्ज़ाम का भी एक अलग ही फंडा है। क्या उसमें भी तीन टाइप का एग्ज़ाम होगा, यानी एग्ज़ाम जो होगा वो आपका पीसीआई द्वारा ही डेट पर होगा। ये अच्छा खबर है ताकि आप साल में दो बार एग्ज़ाम दे सकते हैं। ये अच्छा खबर है कि हम लोग साल में दो बार एग्ज़ाम दे सकते हैं। साल में दो बार एग्ज़ाम देंगे, यानी जिसका जैसे सेशनल आए सेशन आएगा, यानी कहीं कहीं का अलग टाइमिंग होता है, यानी आप एमपी का अलग टाइम पर एग्ज़ाम होता है, अदर स्टेट में अलग टाइम पर, तो इसीलिए हम लोगों के लिए भी वो दो टाइम बनाया गया है, यानी दो बार हम एग्ज़ाम दे सकते हैं। और इसमें बड़ी खबर ये है यानी आप लोग अगर सोच रहे हैं फार्मेसी में स्टूडेंट फार्मेसी में एडमिशन लेने के लिए यानी डी फार्मा में एडमिशन लेने के लिए तो अब आपको अच्छे से पढ़ाई करना पड़ेगा। अगर आप ये सोच रहे हैं कि ईज़िली निकल जाएगा, लेकिन अब पहले से हार्ड हो चुका है। और उन स्टूडेंटों के लिए भी बहुत दुखद समाचार है, क्योंकि वो जो लड़के अभी पास आउट हो चुके हैं, अगर वो इस बार नहीं निकाल पा रहे हैं अपना एग्ज़िट एग्ज़ाम, तो अगले बार से जो एग्ज़िट एग्ज़ाम देंगे वो आ जाएगा नया सेशन के हिसाब से। यानी जो फर्स्ट ईयर या और सेकेंड ईयर दोनों में जो सब्जेक्ट चेंजेस हुआ है, अब उससे रिलेटेड आ जाएगा हम लोग का एग्ज़िट एग्ज़ाम में, जो कि आप वो लोग पढ़े नहीं रहेंगे तो आप लोगों के लिए दिक्कत होगा। तो डी फार्मा में एडमिशन लेने से पहले अब अच्छी तरह से पढ़ लीजिए, देख लीजिए कहाँ अच्छा है, कहाँ पढ़ाई करना है। और पढ़ाई करने का मेन पर्पज़ क्या है, कुछ सीखना, समझना, किसी को बताना। फार्मेसी अगर कर रहे हैं तो अपने अंदर इतना कैपेसिटी रखिए ताकि आप दूसरे को भी स्टडी करा सकें। यह है डी फार्मा का जो नया रूल आया है इससे रिलेटेड। और ये जो एग्ज़िट एग्ज़ाम आया है वो ओनली डी फार्मा वालों के लिए आया है, क्योंकि डी फार्मा था दो साल का, दो साल करने के बाद हम लोगों का तीन महीने का इंटर्नशिप होता था, जो कि गवर्नमेंट हॉस्पिटल से होता था। जैसे कि अलग अलग रूल है, अपने यूपी में अगर जाते हैं देखने के लिए तो यूपी में दोनों लैंग्वेज अवेलेबल रहता है, आप एग्ज़ाम में दोनों लैंग्वेज में लिख सकते हैं। अगर आप एमपी में चले जाइए तो ओनली इंग्लिश में रहता है। अब तो एग्ज़िट एग्ज़ाम भी ओनली इंग्लिश में ही होगा, यानी आपको इंग्लिश भी स्ट्रॉन्ग करना पड़ेगा। तो दोस्तों मेरी ये जानकारी, ये मेरी जानकारी आप सभी दोस्तों को कैसी लगी? अगर मेरे इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल का आइकन दबा दीजिए। थैंक यू दोस्तों। फिर इससे रिलेटेड अगला एक और टॉपिक लेकर के आऊँगा, जो कि क्या क्या चेंजेस किया गया है, कैसे कैसे हम लोग को एग्ज़ाम दे।